लेकिन एक सवाल काफी लोग पूछते हैं कि भाई चलिए छोटे बेस पर ग्रो करना तो आसान काम है, अब धीमे धीमे हमारी economy का बेस भी बढ़ रहा है। दूसरा ये कि अगर हमें दुनिया की टॉप दो तीन economy में पहुंचना है तो फिर लगातार 20 साल, 25 साल, 30 साल तक वैसी ग्रोथ चाहिए। तो क्या वैसे हमारे मार्केट्स हैं, वैसी हमारी economy है, वैसे हमारी कंट्री है कि हम ये लंबे समय तक हाई ग्रोथ मेंटेन कर पाए?
नहीं अनिल जी, आशा तो है, लेकिन उसके लिए हमें काम भी करना पड़ेगा as a country. I think infrastructure में काफी पुश है गवर्नमेंट का, लेकिन अभी माइल्स टू गो है, अभी अब रास्ता बहुत लंबा है। हमारे, हमारे जो पोर्ट्स का जो डेवलपमेंट है, एयरपोर्ट्स का डेवलपमेंट है, रोड्स का डेवलपमेंट है, जो बोलते हैं ease of doing business, India की पोजीशन तो इंप्रूव हुई है, लेकिन अभी भी हम अस्सी नब्बे पोजीशन पे हैं। I think उसको हमें पंद्रह बीस पोजीशन पे लाना पड़ेगा। I think तो काम तो बहुत करना पड़ेगा, लेकिन आ, हम आ, तेजी से और बढ़ सकते हैं कि नहीं, there is no doubt हम बढ़ सकते हैं। इनफैक्ट आप, आप बड़े-बड़े जो ग्लोबल एजेंसीज है, I am F, world bank, बड़े-बड़े जो ब्रोकिंग कंपनीज है, उनके अगर सबके फोरकास्ट देखो तो बहुत क्लियर है कि दो हज़ार तीस तक India will be the third largest economy, और थोड़ा हम आगे जाएंगे तो परचेजिंग पावर पैरिटी में हम हो सकता है कि सेकेंड लार्जेस्ट भी हो जाएं। आ, हमारा जो पॉपुलेशन है वो बहुत यंग है, उसका जो बेनिफिट है वो हमें पता नहीं चलता है, लेकिन आप, आप देखिए अभी आज इतने जो ग्लोबली शॉर्टेज हो गई है मैन पावर की या you know लोगों की, इंडिया में वो एक जो पॉपुलेशन पहले एक जो नेगेटिव हुआ करता था, अभी वो एक टेलविंड हो गया है। India is now exporting I would say talent. आप दुनिया की बड़ी-बड़ी कंपनियां देखिए, जो फॉर्चून हंड्रेड, फॉर्चून फाइव हंड्रेड कंपनियां हैं, कितने सीईओज इंडिया से हैं। आज जो टेक्नोलॉजी में इंडिया जो काम कर पा रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ एडुकेटेड मैन पावर है, वो ही अभी फार्मा और केमिकल और इंजीनियरिंग में भी देखने को मिल रहा है। तो I think potential बहुत है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर पोटेंशियल है तो हम बैठ जाएं, हमें काम तो कंटिन्यूस करना पड़ेगा। और जो ये प्रोसेस शुरू हुआ था मिड नाइन्टीज से, जो इंडिया में एक रिफॉर्म का और इंडिया को एक थोड़ा डेवलप नेशन बनाने का, वो हम अभी आधे रास्ते पे पहुंचे हैं, आधा रास्ता और हमें कवर करना बाकी है। तो I think ease of doing business, थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस जो अभी आ रहा है, उसे हमें और तेजी से और, और स्ट्रांगली आगे लेके जाना होगा।
आ, सुनील जी, कई बार जब मैं आपसे बात करता था, इंटरव्यू करता था, और जो चिंताएं होती ना कि ये खराब है, वो खराब है, ये नेगेटिव वो नेगेटिव, तो आप कहते थे जब सारे नेगेटिव है ना टिक हो जाएंगे तो Sensex आपको एक लाख का दिखेगा। अब तो एक लाख बड़ा छोटा सा दिखता है। तो 25 साल बाद Sensex Nifty कहाँ दिख सकता है, कितने लाख Sensex, कितने लाख का Sensex हो सकता है? और I am sure Nifty भी लाखों में ही होगा।
<laughs> देखो, अगर 12 परसेंट भी ग्रोथ होती है ना तो हर छह साल में डबल हो जाता है, तो 25 साल में ये हो जाएगा 16 गुना।
राइट, हम्म,
ये अगर एक सिंपल कैलकुलेशन है, you know, तो अगर 12 परसेंट भी अगर ग्रोथ होती है Nifty की ओवर 25 इयर्स तो 16 गुना होता है। बट ये स्प्रेडशीट पे नंबर बहुत आसान लगते हैं, इतना इजी भी नहीं होता है।
सोलह गुना में नंबर आ रहा है दो, सोलह गुना में नंबर आ रहा है दो लाख अस्सी हजार का Nifty का, और Sensex में तो थोड़ा मेरा कैलकुलेटरी मामला, हाँ नौ लाख साठ हजार।
हो सकता है नियर टर्म में उसकी ग्रोथ थोड़ी ज्यादा फास्ट हो। आठ लाख। <laughs>
ब, ब, मतलब ये बहुत एम्बिशियस लेवल नहीं है, आ सकते हैं आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं है।
नहीं, बट ये ये नहीं, बट 25 साल 12 परसेंट ग्रो करना ये बहुत ही मुश्किल काम है।
हम्म
यू नो बहुत आसान लगता है, जैसे आपने पहले कहा बेस इफेक्ट जब भी बढ़ जाता है, आप देखिए अगर तीन बिलियन तीन ट्रिलियन डॉलर की economy पे अगर हमको सात आठ परसेंट डॉलर बढ़ना है तो हमें 300 बिलियन ऑलमोस्ट ऐड करना है। 300 बिलियन का हमारा इकोनॉमिक economy की साइज थी 2001 में, तो जितनी 2001 में economy की साइज थी अभी उतना हर साल हमें ऐड करना है। तो it is not going to be easy, but target और एम्बिशन हरदम बढ़ा ही रखना चाहिए, और you know with a little bit of luck जरूर हम वहां वो टारगेट तक पहुंच सकते हैं।
हम्म, ठीक बात है। तो बड़े लेवल्स आ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि अगर लोगों को 12 परसेंट आप कंपाउंडेड बोलें तो वो मतलब है ना ज़्यादा ऐसा लगता है ठीक है 12 परसेंट, लेकिन यही बोले कि साढ़े सत्रह हज़ार की Nifty ढाई तीन लाख हो सकती है तो लगता है हाँ कुछ लेवल बड़ा है जो हो सकता है।